पनोरमा ग्रुप, जो सोचता है वो करता है।
नमस्कार, Bharat Live देख रहे हैं आप। जब से K K PATHak Bihar में शिक्षा विभाग का कमान संभाले हैं, तब से कई तरह के बदलाव उन्होंने कर दिए। इन बदलाव में शिक्षक संघ और कई ऐसे शिक्षक हैं जो काफ़ी परेशान रहते हैं कि आखिरकार ये क्यों ऐसा कर रहे हैं। क्या वाकई में तानाशाही जैसी स्थितियां K K PATHak ने उत्पन्न कर दी हैं? क्या वाकई में K K PATHak तानाशाही रवैया अपना रहे हैं Bihar के शिक्षकों के साथ? तरह तरह के फरमान बार बार बदलते इनके नियम कानून से शिक्षक संघ तो परेशान है ही, Bihar के कई नवनियुक्त शिक्षक ने अपने इस्तीफे की पेशकश कर दी है, यानी कि इस्तीफा उन्होंने दे दिया है। लगातार इस्तीफे पर इस्तीफे हो रहे हैं। जो स्कूल के समय सारणी में बदलाव किया, जो स्थितियां उत्पन्न हुई, दूर दराज गांवों में जो महिला शिक्षिकाएं थीं वो काफ़ी ज़्यादा परेशान थी और इन्हीं परेशानियों की वजह से उन्होंने इस्तीफा देना शुरू कर दिया। अब इस्तीफे के बाद से स्थितियां ये हो गई हैं कि K K PATHak कब रिटायर हो रहे हैं ये लोग मना रहे हैं। देखिए, पिछले दिनों हमने आपको एक खबर बताया था कि केंद्रीय प्रतिनियुक्ति पर K K PATHak जा सकते हैं। जनवरी का एक डेडलाइन दिया गया है कि जनवरी तक K K PATHak केंद्रीय प्रतिनियुक्ति पर जाएंगे, यानी कि केंद्र में जो उनके विभाग हैं ऐसे विभाग में उनको भेजा जा सकता है। ऐसी चर्चाएं चली। गूगल पे सबसे ज़्यादा अगर सर्च लिस्ट में आता है तो K K PATHak कब रिटायर हो रहे हैं। आपको बता दें कि K K PATHak के रिटायरमेंट की खबर बार-बार खोजी जाती है, बार-बार ये पूछा जाता है कि K K PATHak कब रिटायर हो रहे हैं, K K PATHak का रिटायरमेंट कब होगा, किन स्थितियों में K K PATHak केंद्रीय प्रतिनियुक्ति पर जाएंगे। ये तमाम चीज़ें बार-बार लोग पूछते हैं, बार-बार ये जानना चाहते हैं। तो आपको बता दें कि जो, जो स्थितियां K K PATHak को लेकर के इस वक्त बनी हुई है, Bihar के राजनीतिक गलियारे में K K PATHak की चर्चाएं तेज हैं। जिस तरीके से वो एक के बाद एक फरमान जारी करते हैं, एक के बाद एक जो स्थितियां होती हैं वो उत्पन्न होती हैं। इन रिटायरमेंट में अगर आपको बता दें कि कब तक सेवा है, कब तक नियुक्ति पर रहेंगे, आपको बताएं कि K K PAthak के आदेश और खौफ का आलम ये हो गया है कि कई जगहों पर शिक्षकों ने योगदान ही नहीं दिया है। दरभंगा, मुजफ्फरपुर सहित अन्य जिलों में कई जगहों से शिक्षकों के योगदान नहीं देने की खबर आई। उसके बाद बीते दिनों पूरा दिन स्कूल चलाने, अभिभावकों के साथ संगोष्ठी करने सहित गणित और विज्ञान की एक्स्ट्रा क्लास लेने का भी शिक्षकों को पसंद नहीं आ रहा है। कई शिक्षकों ने दबी जुबानी से इसे अनप्रैक्टिकल करार दिया। शिक्षकों का कहना है कि मिशन दक्ष भी सफल नहीं है। स्कूल में तीन बजे के बाद कोई बच्चा ठहरता नहीं, शिक्षक कितना काम करेंगे। उधर K K PAthak के नए नए फरमान से परेशान शिक्षक उनके रिटायर होने की तारीख खोजने में जुटे हैं। कई शिक्षकों ने नाम नहीं लेने के शर्त पर यह बताया है कि आखिरकार ये रिटायर कब होने वाले हैं। K K PAthak स्कूल की साफ सफाई और अन्य कुव्यवस्था पर सीधे हेडमास्टर और शिक्षकों का वेतन बंद कर देते हैं। शिक्षकों का कहना है कि ये गलती किसी और की होती है, सजा उन्हें भुगतना पड़ेगा।
राजधानी पटना के कंकड़बाग इलाके के कई सरकारी स्कूल के हेडमास्टर ने कहा कि उन्हें टेंशन में रात भर नींद नहीं आती। हमेशा व्हाट्सएप ग्रुप में कोई ना कोई आदेश गिरते रहता है, कभी ये करना है, कभी वो करना है। रात भर व्हाट्सएप को देखते हुए रात काटी पड़ती है। कोई भी आदेश आता है उसे तामील नहीं करने पर वेतन रोक दिया जाता है। ये मानवाधिकार का उल्लंघन है। K K PATHak के खिलाफ गुस्से का अंदाज इसी बात से लगाया जा सकता है कि शिक्षकों ने कहा कि वे पता लगा रहे हैं कि कब रिटायर होने वाले हैं। शिक्षकों को जिले में जिला शिक्षा पदाधिकारी के बनाए गए व्हाट्सएप ग्रुप में काफ़ी समस्या होती है। शिक्षकों का कहना है कि K K PATHak का नाम लेकर कई तरह के आदेश दिए जाते हैं। कई बार वो आदेश पूरा करने लायक भी नहीं होता है। कई बार आदेश प्रैक्टिकल नहीं होता है। बेवजह हेडमास्टरों का वेतन बंद कर दिया जाता है। तनाव में शिक्षक इस बार आ चुके हैं। गोपालगंज वाले विवाद में राबड़ी देवी की सरकार ने उन्हें जिलाधिकारी के पद से वापस बुला लिया था। उन्हें सचिवालय में शंटिंग पोस्ट में दे दिया था। नीतीश कुमार के प्रिय बताए जाने वाले K K PATHak को 2005 में दोबारा अच्छा पद दिया गया। उन्हें नीतीश कुमार के मुख्यमंत्री बनते ही बियाडा का एमडी बना दिया गया। उसके बाद K K PATHak 2010 में दिल्ली चले गए। पाँच साल बाद वे दोबारा Bihar लौटे। केंद्रीय प्रतिनियुक्ति से Bihar लौटने के बाद नीतीश कुमार की सरकार ने उन्हें आबकारी नीति को लागू करने में शामिल कर दिया। कहा जा रहा है कि शराबबंदी में K K PATHak की अहम भूमिका है। 2017 में दिल्ली गए, 2021 में प्रमोशन का साथ दिल्ली से Bihar लौटे। दिल्ली से लौटने के बाद नीतीश कुमार ने K K PATHak को जून 2023 में मद्य निषेध विभाग से हटाकर शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव बनाया। उसके बाद से K K PATHak लगातार विभाग सुधारने में लगे हुए। K K PATHak के आदेश में शिक्षक भी खुद को असहज महसूस करने लगे हैं और असहज महसूस करने के साथ शिक्षक ये इंतजार कर रहे हैं कि अब K K PATHak जी रिटायर कब, कब होंगे। जनवरी की बात कही जा रही है कि जनवरी में K K PATHak रिटायर हो सकते हैं। क्या वाकई में ऐसा है या फिर एक र्यूमर फैल रहा है? हालांकि Bharat Live इस खबर की पुष्टि नहीं करता है, लेकिन एक र्यूमर ये चल रहा है कि जनवरी तक K K PATHak रिटायर हो सकते हैं। आपको क्या लगता है, अपनी राय रखिए। फिलहाल Bharat Live की इस वीडियो में इतना ही। बहुत बहुत धन्यवाद।
अगर ये वीडियो पसंद आई और वह Bihar के राजनीति और बिहारियत से सरोकार रखेनी तो Subscribe बटन दबा के चैनल के Subscribe कर ली। ओजे एगो घंटी बा, ओकरा बटन दबा देला से कुल सटीक और मारक खबर रुआ मुफ्त में मिल जाई। अगर रुआ पत्रकारिता के हमनी के नया प्रयोग में सहयोग कर चाहतानी तो ज्वाइन बटन दबा दी। पेटीएम नंबर नोट कर ली, nine three eight six eight one six seven double zero. धन्यवाद।